तो भाई, welcome back guys in my channel, hope you are doing absolutely fine, तो मैं अभी आ चुका हूँ, क्रांतिकारी भवानी सिंग रावत, भवानी सिंग रावत, चंदर सेकर आजाद के दो सातियों में से एक साती थे, जो की उत्राखंड से बिलॉंग करते थे, जो की जो कांड हुआ था, चंदर सेकर आजाद वाला, प्लेसों में से एक प्लेस भवानी सिंग इसमारक, तो ये दुगड़ा से 5 या 6 किलोमीटर पहले पड़ता है, और सिंधिखाल वाली रोड पर पड़ता है, तो आप जरूर आए और जब भी आए यार देखें, और फील करें, हमें अपने क्रांतिकारियों के बारे में पता होना चीए, तो गाइस, देखो और समझो, तो भाई, दुगड़ा से 4 या 5 किलोमीटर और सिंधिकाल से 10 किलोमीटर पहले ये पड़ता है, क्रांतिकारी भवानी सिंग समाधी, यार, क्यूंकि इस समाधी के बारे में मैं भी जादा कुछ जानता नहीं हूं, बट जितना य या अपको बताता हूं कि ये भावानी सिंग रावत की समाधी है, और ये की सिंधिकाल से 10 किलोमीटर पहले पड़ती है, और ये वो पेड़े जहां पर उन्होंने गोलिया लगी थी जिस पेड़ पर, तो ये वो पेड़े माना जाता है, और ये समाधी, क्रांतिकारी, पुन्यते थी। 6 मैं 1986 की इस पुन्य conservativeMore बह्माजi तो भवही यह उत्राखंड के अन-आकस्प्लॉर प्लेश्ईस में यार ठीक है तो यह उत्राखंड के अनक्सप्लॉर प्लेश्ईß में आता है यह वह उनकी समाधी है भवानी बहानी सिंह रावत और बहानी सिंह रावत जो की यार गडवाल के इनी करांतिकारी रहे हैं और महान करांतिकारी चंदर सेकर आजाद का जन्म 30 जुलाई 1906 को भाबरा गाउं मध्य परदेश में हुआ 6 जुलाई 1930 में चंदर सेकर आजाद ने अपने सातियों के साथ गड़ो दिया इस्टोर चांदनी चौक दिल्ली में डखेती के अंजाम देने के बाद भावानी सिंह रावत एवा अन्य करांतिकारी सातियों के साथ अंग्रेजों को चक्मा देकर किसी निरापद स्थल की करते हुए 27 फरवरी 1931 को सहीद हुए दिनांक 27 दो 2019 को यहां परतिमा उनकी इसमर्ति में इस्थापित की गई है तो भावानी सिंह रावत जो थे वो करांतिकारी चंदर सेकरा जाग्ठ के साथ ही थे तो ये जो जगा है ये भावानी सिंह रावत के नाम से ये एक जगा ये एक पार्क बना गया है आप देख सकते हैं ये पार्क है करांतिकारी भावानी सिंह रावत के नाम से तो भाई देख लो ये हमारी उत्राखंड की जो चीजे हैं जो की अभी अन-एक्स्प्लोर है आओ, देखो, बहुत ही सही, तो यह है करांतिकारी भवानी सिंग्रावत की समाधी, यह आप देख रहे हैं, और सीरियसली यार, यह चीज एक्स्प्लोर करनी चाहिए हम, रॉल, यह देख लो यार, बहुत ही, अक्सर बरसात में न, ऐसे गदन बहुत सारे निकल आते हैं, तो यह गडवाली भासा में इसे रॉल बोलते हैं, व्यू देखो यार, व्यू कितना बढ़िया आ रहा है, यह देखो, यह हमारे दो साती, और व्यू देखो यार, कितना बढ़िया आ रहा है यहां से, तो यह कोड़दौर से, कोड़दौर से दुगड़ा 14 किलोमेटर पड़ उत्राखंड है यार उत्राखंड में बहुत सारी जगा है जो अभी अनेक्स्प्लोर है उन्हें हमें एक्स्प्लोर करनी चाहिए ठीक है चल चलते हैं फिर घर की ओर कि दुगद्ध से एक किलोमेटर पहले पड़ता है एता बाइक हो बहुत ही अच्छी जगह है स्विमिंग तुल भी आपको मिल जाएगा देख लो याप यह जगाए सफर कैसा है यह सफर मन्जिलो कीना है कोई खबर सफर कैसा है यह सफर मन्जिलो कीना है कोई खबर रास्तों से मेरी गहरी आरी हो गई जो फर्ज से भना था तो भाई अभी तुम्हारा भाई पहुचा है रास्ता कैफ है रास्ता कैफे खुल चुका है तो आर कोड़ार के आसपास वाले जिसने भी आ सकते हैं कर दो के आसपास वाले रास्ता कैफे में मन्जिलों कि न है कोई खबर सफर तो भाई यह है रास्ता कैफे का व्यू देख सकते हो बहुत ही सेक्सी व्यू दिखता है रास्ता कैफे से तो भाई जब भी आप दुगड़ा हो तो दुगड़ा आने ते वक्त आपको हाती भी दिख सकते हैं तो यह देखो हाती आप हाती भी देख सकते हैं यह देखो हाती भाई तो यार हाती देखने के लिए लोगों का न ऐसे जमावना लग जाता है जो की सही निया यार बीच रस्त में निरोकनी चीए गाड़ी क्यों जी तो यही सभी लोगों से अनुरोध है मेरा कोड़द्वार और दुगड़ा जाते वे ऐसे गाड़ियां प्रोके नहीं क्योंकि हाथी तो अपना काम कर रहें विचारे तो यह है मेरा उत्राखंड गाई तो यह उत्राखंड से बढ़िया कोई जगा नहीं है आप आओ एक्स्प्लोर करो गुजर एसी राह से गुजर जी उठे हर गड़ी हर पहन सफर कैसा है ये सफर मन्जिलो कीना है कोई खबर सफर कैसा है ये सफर मन्जिलो कीना है कोई खबर सफर सफर सबस्प्र से बढ़िया ये सबस्पटू सबस्फर सबस्पटू मन्जिलो कीना कोई खबर झाल झाल